एक lawyer एक married lady के pair में बढ़ता है या अपने बयार की बीच में किसी को भी नहीं आने दिना चाहते है आज की हमारी movie ये body hit in 1981 की एक अच्छी thriller mystery movie है इसमें twist भी अच्छा आता है तो last तक इस video को जरूर देखीगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करना जाता हूँ अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो please like और comment जरूर कर दीजेगा इसे चैनल को बहुत support मिलता है और बीना किसी देरी के movie को explain करना स्टार्ट करता है movie स्टार्ट होती है और हमारा main character जिसका नाम है Nate इसे हम एक लड़की के साथ देख सकते है यह बहुत हैंडसम और playboy टाइप character है इसके बाद Nixon में पता चलता है कि Nate एक lawyer है उसके judge के साथ उसकी discussion हो रही थी एक्शन में Nate ने एक corrupt client को represent किया था तो इसलिए judge उसे सुना रहा था इसी case का prosecutor जिसका नाम है Peter यह भी Nate का friend ही है case खतम होने के बाद यह तुनों cafe में आते हैं और hangout करते हम देख सकते हैं रात में बीच पर एक show चल रहा था जहाँ पर Nate था एक लड़की उसे पास होती है जो बहुत ही beautiful है यह हमारी औरिंग main character है जिसका नाम है Mattie Mattie अकेली cigarette भी रही थी तो उसे जाकर वो अप्रोच करता है कहता है कि मैं तुम्हें मेरे साथ खड़े होने दूँगा अगर तुम इस heat के बारे में बात नहीं करोगी यानि कि वो ऐसे जता रहा था कि Mattie ने उसे अप्रोच किया है Mattie directly उसे कहती है कि मैं married हूँ यानि को interested नहीं है Mattie कहता है कि तुमने married कहा happily married नहीं Mattie कहती है कि तुम ज़्यादा smart नहीं हो मुझे जीज अच्छी लगती है इसके बाद Nate कहता है कि तुम्हें जो जो अच्छा लगे या सब qualities मुझ में है वो उसके लिए drink buy करना चाहता है Mattie कहती है कि मुझे एक husband है तो Nate मजाग में कहता है मैं उसके लिए भी drink buy करूंगा जो कहती है कि वो out of town है Nate कहता है या तो और भी अच्छा है अब Nate मान नहीं रहा था तो मैंटी उसे कहती है कि अगर तुम्हें मुझे कुछ buy करना ही है तो ice cream buy कर दो मैंटी का outfit बहुत ही अच्छा था तो Nate कहता है कि तुम pine heaven में रहती होंगी इस city का बहुत ही reach area है और मैंटी reach लगती है मैंटी भी इसके लिए agree करती है वो पूछती है कि तुम्हें ही कैसे पता चला मैंटी कहता है कि तुम्हारा बहुत अच्छे से खयाल रखा गया है मुझे भी मेरा खुद का खयाल रखने की जरूरत है मैंटी कहती है कि फिर तुम शादी कर लो Nate कहता है कि मुझे आज रात की जरूरत है इस पर वो हसी और उस वज़े से उसका आइस क्रीम उसके ट्रेस पर गिर गया वो नेड से कहती है जाकर मेरे लिए कुछ टीशू बेपर लेकर आओ जब नेड वापस आया तब तक मैटी वहाँ से गायब हो चुकी थी उसे ढूणने की नेड ने बहुत कोशिश की पर कही भी उसे वो नहीं मिली एक दू दिन गुजर जाते है तो उसके बाद पाइन हेवन में जो एक बार है वहाँ पर वो पहुचता है यहाँ पर मैटी उसे मिल जाती है नेड को देकर वो सप्राइस्ट है और कहती है कि आज कल गर में बहुत ही बढ़ चुकी है घर के बाहर चाइमस की आवाज आ रही थी मुझे लगा कि एक कोल्ड ब्रीज होगी पर वो भी गरम ही थी वो फिर उसे पुछती है क्या तू मेरा पीछा कर रहे हो नेड कहता है कि मैं उस आदमियों में से नहीं हूँ उसका कुछ काम था इसलोब यहां आया हुआ था इस बार में कुछ और आदमी है जो नेड की तरफ गुस्से से देख रहे थे तो मैटी से बुछता है कि यह लोग मुझे ऐसे क्यों देख रहे है मैटी कहता है कि उन्होंने मुझे अपरोज करने का ट्राय किया था वर मैंने किसी को भी भाव नहीं दिया तुम बहुत समय से आः हो तो तुम से जेलस है नेड कहता है कि तुम इतनी ब्यूटिफुल हो और इतने ब्यूटिफुल आउट्फिट के साथ आई हो इसी वज़े से तुम्हारे पीछे बड़े हुए है तुम्हें ऐसे रात में अकेले बार में नहीं आना चाहिए मैटी कहती है कि सब चीजों से मैं तंग आ चुकी हो और क्या होगा इससे मुझे फरक नहीं पड़ता क्या तुम इस फीलिंग से रिलेट कर सकते हो नेर कहता है कि हाँ कभी-कभी मुझे लगता है सब चीजे आकर मुझे पर ही गिरेगी मुझे बचाने वाला कोई नहीं होगा इसके बाद वो डारेक्ली उसे पूछ लेता है क्या मैं तुम्हें घर ड्रॉप कर सकता हो ये केदी कि मैं कार में आई थे तो इसका वो पीछा करने वाला है मैटी है थी है कि एक छोटा सा टाउन है इन लोगों ने हमें एक साथ देख लिया है मेरे हजबन को एक पता नहीं चलना चाहिए इसलिए मैं पहले जाती हो उसके बाद तुमाना नेड कहता है इन्होंने तो अल्रेडी हमें देखी लिया है इससे और कोई जादा फरक नहीं पड़ने वाला मैटी उसे जोर से जहबन मारती है और दुसरी जगा पर जाकर वेट जाती है नेड को ये समझ आ गया था वो बाहर उसके लिए वेट करता है ये दोनों फिर मैटी के घर पर आते है नेड को एक्च्वन में मैटी जिस चाइम्स के बारे में बात कर रहे थी उसे देखना था ये देख लेता है तो मैटी उसे घर के बाहर निकाल देती है वो चाहती थी कि इंटिमेट हो पर उसने अब अपना मैंड चेंज कर लिया है उसने उसे किस किया वो उसे बाहर निकाल दिया बाहर आने के बाद भी वो उसके बारे में ही सोचता रहता है वो फिर इसे डोर के पास आता है तो मैटी घर के अंदर जिस जगा पर खड़ी हुई थी वो यह पर खड़ी है यह अंदर आने की कोशिश करता है पर सब डोर्स लॉक्ट है बड़ा सा बत्तर लेकर वो एक खिड़की को तोड़ देता है अंदर आने के बाद एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है इस रात के बाद यह बार और बार मिलने लग गए एक बार इंटिमेट होने के बाद मैटी अपने बेड़्शिस बदल रही थी नेड उसे पुछता है यह तुमारे मेड नहीं है मैटी कहती है कि उससे अगर हमारे बारे में पता चल गया तो हम प्रॉलम आ सकता है नौलेज ही पावर होता है इसके बाद नेकसिन में नेड को उसके फ्रेंड के साथ हम देख सकते हैं कि बहुत दिनों से उनसे मिला नहीं था तो उन्हें अब शक आने लग गया है उन्हें लगता है कि नेड अब किसी औरत के साथ है ये उसे पूछने की बहुत कोशिश करते है पर नेड उनसे कुछ भी नहीं कहता इस फ्रेंड में हम देख सकते हैं कि यहाँ प्रॉसेक्योटर और एक पुलिस ओफिसर है ये जब हीट के बारे में बात कर रहे थे तो नेड का पुलिस फ्रेंड कहता है इस हीट की वज़े से लोगों का दिमाग भी करम हो जाता है सिटी में क्राइम्स बढ़ने लग जाते हैं नेकसेन में हम देखते हैं कि नेड और मैटी जब एक साथ थे मैटी नेड से गहती है कि मेरा हस्बंड कल आने वाला है वो अपने हस्बंड को थोड़ा भी पसंद नहीं करती वो कहती है कि वो वीक है और एक घटी आदमी भी है मैटी के हस्बंड के जाने के बाद एक दिन नेड उसे मिलने के लिए आया उसे डारेक्ली पुछता है क्या तुम्हें इंटिमेट होना है जिससे वो बात कर रहा था जब वो मुड़ी तो मैटी नहीं थी नेड को बहुत ही इंबरेस्ट फिल हुआ मैटी भी नेक्स्ट मुव्मेंट में वहाँ आ जाती है वो कहती है कि यह मेरी फ्रेंड है जिसका नाम है मैरियान उसने जो डारेक्ली कहा इसे वज़े से उसे बहुत ही बुरा लग रहा था उसे लगा कि अब इन दोनों की चोरी पकड़ी जा चुकी है मैटी कहती है कि तुम जादा वरी मत करो मैरियान मेरी एक अच्छी फ्रेंड है और कभी भी मेरा कवर वो प्लो नहीं करेगी इसके बाद नेकसिन में नेड और मैटी मैटी के हस्बन के बारे में पात कर रहे थे अगर मैटी के हस्बन की डेथ होके तो उसकी आधी पॉपर्टी उसे मिल जाएगी उसका हस्बन बहुत ही रीच है यानि कि रियलिस्टे स्टॉक मार्केट पर मुझे लगता है कि जिन लोग के साथ हो है उनके साथ वो कुछ illegal कर सकता है उसके friends बहुत ही dangerous है वो उसे hate करती है और चाहती है कि वो मर जाए यह almost मैटी के husband को मारने की बात कर रहे थे नेड इस conversation को रोक लेता है कहता है हम ऐसा कुछ भी नहीं करने वाले है एक रात यह दोनों बीच पर hangout करने के लिए आये हुए थे नेड मैटी से कहता है तुम अपने husband से divorce क्यों नहीं लेती है फिर भी तुम्हें बहुत सारे पैसे मिल ही जाएंगे मैटी कहती है कि शादी से पहले ही उसे मुझे से contract करवा लिया था इस contract के according divorce हो जाने के बाद एक साल तक उसे सिर्फ थोड़े से पैसे मिलेंगे उसके बाद उसे कुछ भी नहीं मिलेगा नेड कहता है कि मुझे लगा था तो बहुत सारे पैसे मिलेंगे मैटी उसे पूछती है क्या इससे कुछ फरक पढ़ता है नेड कहता है कि नहीं इससे कुछ भी फरक नहीं पढ़ता यानि मैटी के पास पैसे हो या ना हो उसके साथ ही रहने वाला है मैटी फिर नेड को एक gift लेती है एक hat है उसे कहती है तुम्हें हमेशा लगता था कि तुम पर सब कुछ गिर जाएगा यह hat तुम्हे beautiful gift था मैटी का husband हमेशा business के लिए घर से बहार रहता था एक दिनो जब घर पर आया तो अपनी sister की daughter को लेकर आया जाते वक्त मैटी के पास ही उसे छोड़ कर गया अब बहुत ही दीन हो चुके और अपने husband की वज़े से मैटी नेड से मिलनी पाई वो एक पेफोन से उसे call रही थी इस छोटी लड़की को एक पूरा सपना आया जिसी वज़े से वो नीचे आ गए इसने मैटी और नेड को intimate होता देख लिया इसके बाद next day मैटी की sister-in-law अपने बेटी को लेकर चली जाती है sister-in-law को हमेशा से लगता है कि मैटी उसके ब्रदर के लिए गलत है तो इससे वह सही से बात नहीं करती है एक दिन नेड डिनर करने के लिए एक इस्पेंसी रेस्टारंट में आया हुआ था वाव पर मैटी भी आ गए पर वो अपने हस्बंड के साथ थे प्यामने सामने आ गए थे और हस्बंड को पता चल जुका था कि एक दूसरे को जानते है म मैटी का हस्बंड कहता है कि मैं भी लॉयर हुआ करता था पर उसे वो जौब अच्छा नहीं लगा उसे जादा पैसे कमाने थे तो इसलिए अलग-अलग चीज़ों में आ गया का आप करती क्या हो हस्बंड कहता है कि मैं लैंड्स में इन्वेस्ट करता हूँ स्टार्ट देता हूँ यह दोनों एक दूसरे से बात करे रहे हैं इसे मैटी जारा अनकंफर्डेवल हो गए वो फिर वास्ट्रूम चली जाती है मैटी का हस्बंड नेट से कहता है कि वो बहुत ही ब्यूटिफूल है अगर उसने किसी के साथ अफेर किया तो मैं उसके लवर को मार डा वो बहुत ही इगर था उसके पास नॉलेज था पर जो चीज चाहिए हो थी बिजनेस के लिए वो चीज उसमें नहीं थी हस्बंड कहता है कि जो नेसेसरी हो वो करना चाहिए यानि कि अपने बिजनेस को बचाने के लिए लोगों को किसी भी हद तक जाना चाहिए कोई भी इलीगल चीज़ करने के लिए husband पीछे नहीं रोकता, यह हास हमें पता जलता है। Matty का husband जाने के बाद तुरंत वो Ned के पास आती है। उसके office में आई, तो Ned कहता है कि हमें careful रहना चाहिए, तुम्हें कोई देख सकता था। Matty कहती है कि मैंने पहले वेट किया, तुम्हारे secretary को जाने दिया, यानि कि मुझे कोई देख ना सकिया। Ned कहता है कि अब हमें बहुत ही careful रहना चाहिए, तुम मुझे ज़्यादा call भी नहीं कर सकते, क्योंकि phone company के पास इस सब के records होते हैं। Matty बुश्ती है, तुम ये क्या बात करे हो। Ned कहता है कि अब हम तुमारे husband को मार डालने वाले हैं। हम दोनों इस बारे में सोच रहे थे, पर कोई बोल नहीं रहा था। अब सिर्फ हमारे लिए हम ये करेंगे। मुझे नहीं पता क्यों deserve करता है या नहीं। Matty की husband की एक खाली पड़ी हुई property हो देखकर आया, जहाँ पर उसकी body dispose कर सकता है। Nixon में हम देखते हैं, ये राद में Matty और Ned ये दोनों बात कर रहे थे। Matty कहती है कि मेरे husband की मर जाने के बाद, उसकी आदी property उसकी sister को चली जाएगी। तुम एक lawyer हो, तुम इस wheel को तो change कर ही सकते हो। Ned कहता है कि मैं कर तो सकता हूँ, पर हम ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे। अब तुमारे husband की life में जो भी चीजी जिस तरह से चल रही थी, उसी तरीके से चलनी चाहिए। एकर कुछ भी उल्टा सिदा दिखा, तो हम पर शक आ सकता है। मैटी भी इसके लिए माज जाती है। इसके बाद Ned एक आदमी से मिलने के लिए आया था। मैटी ने जीत की कि वो भी उसके साथ चलेगी। जो भी risk है वो एक साथ लेंगे। वो एक मैकेनिक से मिलने के लिए आया था। ये जो मैकेनिक है ये पहले illegal काम करता था, bombs बनाता था। वो legal trouble में आया था, तो नेड ने उसे save किया था। यब नेड उसी की मदद लेकर एक bomb create करता है। मैकेनिक नेड को बहुत ही grateful है क्योंकि उसी की वज़े से वो बचा था। वो नेड को सला देता है। तुम जो भी plan कर रहे हो ये तुम्हें नहीं करना चाहिए। तुमने ही मुझे कहा था एक crime की पीछे बहुत सारी चीज़े गलत हो सकती है। अगर तुम्हें वो सब चीज़े दिख नहीं रही तो कभी भी crime मत करो। तुम इतने भी smart नहीं हो जो crime करकर बच जाओ गया। नेड इस विचारे की बात नहीं सुनता। अपने plan के साथ ये अब आगे बढ़ते हैं। वो मैटी से कहता है कि अब मैं माय में चला जाओंगा। तुम मुझे contact नहीं कर पाओगी। उसी रात वो murder करने वाले हैं। मैटी का husband डाउन में आ गया। रात में उसे नीम नहीं आ रही थी तो नीचे जाकर वो drink करने वाला था। अगर मैटी का husband नीचे जाकर drink कर रहा है तो नेड को आने में तकलीफ होगी। उसे पहले ही पता जल जाएगा और यह दोनों उसे मार नहीं पाएंगे। मैटी जगी हुई थी और अपने husband को जाने नहीं दे थी। उसके साथ वो intimate हो जाती है। अचनक से नीचे से नेड का आने का आवाज आता है। मैटी का husband उटता है और directly gun निकालता है। मैटी को इस gun के बारे में कुछ भी पता नहीं था। वो बहुत ही डर गई थी। जब उ उसी की property पर जाकर उसे dumb कर दिया। यहाँ पर already उसने bomb लाया हुआ था। इस bomb की वज़े से आग लग गए। इसका plan था कि सब लोग को लगेगा कि आग की वज़े से ही मैटी के husband की date हो गए। अगले दिन नेड को उसके office में call आता है। यह call मैटी के husband के lawyer का है। वो कहता है कि मैटी ने मरने से पहले अपनी will change की थी और उसने यह Nate से करवाई थी। इसके बारे में उसे Nate से बात करनी है। नेड समझ आता है कि यह सब मैटी नहीं किया है। उसने उसे मना किया था पर फिर भी उसने कर डाला है। इसके बाद मैटी, मैटी के husband का lawyer, उसकी sister-in-law, Nate और और उसका एक friend, जो एक posticuter है, यह सब वहाँ मिले है। लोयर कहता है कि will change कर दी गई थी। इसी वजह से उसमें problem है। इस will को हम valid नहीं समझ सकते हैं। अब कोई भी will valid नहीं है। तो मैटी के husband के सारे वैसे अब मैटी को मिलने वाले है। प्रिवियस will में मैटी को और उसकी हुई थी है। जी वजह से उसे बहुती ट्रबल आया था। इस बार उसने कुछ भी नहीं किया और फिर भी उसकी अब बदनामी हो गए। यह करना रिस्की भी था क्योंकि अब इन दोनों पर शक आ सकता है। बैटी नेड से यह थी है अगर तुम्हें हेट मुझे करना है तुम कर सकते हो पर मैं तुम्हारे बिना अब नहीं रह सकते है। इन दोनों को मिले हुए बहुत सारे दीन हो चुके हैं। वो उसे रात में उसके घर आने के लिए कहते हैं। नेड जब अपने घर पर पहुचा तो उसके फ्रेंड उसके लिए वेट कर रहे थे। और वाइफ मेरे पास आये थे और मैंने उन्हें वील बना कर दी। इसमें से पुलिस ओफिसर कहता है। सबको लग रहा था कि मैटी का हजबन आग की वज़े से मरा पर उसका मर्डर हुआ है। उन्हें लगता है कि शायद मैटी नहीं किया होगा। नेड को वान करते हैं कि तो बहुत ही डिंजरस हो सकती हैं उसे तुम जरा दूर रहो। नेड कहता है कि तुम जरा लेट हो के हैं। उसे मुझे आज रात उसे मिलने के लिए बुलवाया है। जब तक मैं उससे अफेर कर सकता हो। तब तक में करूँगा। और वैसे भी मुझे माल कर उसे क्या मिल मेरे पास तो कोई भी प्रॉपर्टी नहीं है उसके फ्रेंड कहते हैं कि तुम तुम्हारी आयाश्य की वज़े से एक दिन बहुत ही बुरे फस हो गये पर वहाँ से चले जाते हैं जब मैटी और नेड एक साथ थे तो नेड ने उसे पूचा तुम्हें विल इन्वालेड करने के बारे में कैसे बता हैं मैटी कहती है कि मैं पहले ड्रग करती थी मेरे लाइफ पूरी तरीके से बरबाद हो चुकी थी एक आदमी ने मुझे हेल्प की और उसी के फर्म में जॉब भी दिया वो भी एक लॉयर हुआ करता था उसे ओफिस में उसने ये सब चीज़ें सीख ली थी नेड कहता है कि अब पुलीस को तुम पर शक है मैटी कहती है जब तक हम एक दूसरी के साथ है मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए ऐसे मिले या ना मिले उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता इसके बाद नेड को उसके फ्रेंड्स ने कॉल किया उसका पुलीस फ्रेंड उसे कोशता है कि जिस रात मर्डर हुआ था तब तुम कहा थे नेड उस पर चिट गया गयता है तुम मुझ पर शक क्यों कर रहे हो उसका फ्रेंड कहता है यह सिर्फ एक प्रोसीजर है तुम्हें मैटी के साथ देखा गया था तो मुझे अब यह सब करना पड़ेगा नेड का प उस घर में लाई गई थी उन्हें और एक चीज़ पता चली है कि मैटी का किसी के साथ अफेर था एक्च्वल में मैटी की सिस्टर इनलौ की बेटी ने मैटी और नेड को एक साथ देख लिया था उसने बात पुलिस को कही है पर नेड कौन है यह उसे पता नहीं था तो उसन जमाना चाता है यानि को उसके बारे में कुछ भी ना कहा है इसके बारे में उन दोनों ने बात कि तब नेड के फ्रेंड को अब लग रहा है नेड ही था जो मैटी के साथ इंटिमेट हो रहा था नेड फिर मैटी के पास आता है वो बहुत ही गुस्सा है वो पूछता है रही है, Ned को ऐसा बुलशिट लगता है, वो कहता है, अगर ऐसा अगर ऐसा होता, तो उसने अभी तक हमें ब्लैक मेल कर डाला होता, मैट्यी उसे सौरी कहती है, कहती है, इस केस की वज़ेसे हमारी relationship में जो भी सब हो रहा है, उसे पसंद नहीं है, वो नहीं चाहती है, कि थे हम तुम्हारे होटेल में कहे थे हमें वहाँ से पता चला पूरी रात तुम्हारे होटेल में कोई तुम्हें रिंग दे रहा था पर तुम वहाँ उसे उठाने के लिए नहीं थे यानि किसे पता चलता है कि Ned वहाँ से गायब था इसके बाद हो कहता है हमें किसी का call आ रहा है वो हमसे कहता है कि उसके पास Mattie के husband की glasses है इस glasses के fingerprint से killer कौन था यह वो पता कर सकते हैं इन सब चीजों की वज़े से Ned बहुत ही tension में आ गया इसके बाद हम देखते हैं कि Ned एक land buy करने के लिए out of town आया हुआ था बहुत सालों पहले Ned ने एक will में गलती कर दी थी इसी वज़े से उस पर case हुआ था जो lawyer उसके खिलाफ case लड़ रहा था वो उससे फिर से मिलता है Ned का career उसने बहुत जादा बरबात कर दिया था तो Ned से कहता है कि हम दोनों professional lawyers है तुम समझ सकते हो कि मुझे एक करना पड़ा मुझे उसके बाद guilty measures हो रहा था तो मैंने तुमारे लिए client भी बेजे थे इस client का नाम वो Mattie बताता है Ned बहुत ही शौक हो जाता है यूकि जब वो Mattie से मिला था उससे पहले Mattie को Ned के बारे में पता था उसने will में गलती की थी ये भी Mattie को पता था और वो उस पर strongly शक करने लग जाता है बॉम बनाने के लिए जिस mechanic ने Ned को help की थी वो police custody में है वो कुछ भी बोलने नहीं वाला पर Ned को call करता है उससे कहता है कि जब तुमने मुझसे bomb बनवाया उसके कुछी दिनों बात एक औरत मेरे पास आई थी उसने मुझसे और एक bomb बनवाया हुआ है जैसी कि हमें पता है कि Ned के साथ मैटी भी उस mechanic के पास आई हुई थी पर वो बाहर गाड़ी में ही बेटी थी नहीं कि उसे पदा था कि mechanic कहा है Ned ने अब figure out कर लिया है कि मैटी उसे फसाना चाहती है अगली दिन नेड को मैटी का call आता है उसे कहती है कि अब मुझे सब कुछ पैसे मिल चुके है जिस चश्मे के बारे में भी बात हो रही थी अब वो भी मुझे वो मेट दे देने वाली है तुम मेरे boat house जाना वहाँ पर तुम्हें glasses मिल जाएंगे Ned वैसा ही करता है पर अब उसे मालूम है मेटी के पास एक bomb है अगर उसने घर में इंटर किया तो ये bomb फट जाएगा Ned फिर जाकर मेटी के घर से गन चुरा लेता है रात में उसे मिलनी के लिए आया मेटी गन देखकर डर जाती है वो कहती है तुम ये क्या कर रहे हो Ned कहता है मुझे glasses नहीं मिले मेटी कहती है कि वो वही थे तुम्हें क्या लगता है तुम मुझे पर शक क्यों कर रहे हो मैं तुमसे बहुत प्यार करती हो मैं कभी भी तुम्हें धोका नहीं दे सकती है हमेशा इसी तरीकी से sweet talk करकर वो नेड को फसा डालती है पर नेड इस बार फसने वाला नहीं नेड कहता है कि तुम अब खुद उस boat house तक जाओगे जाकर specs लेकर आओगे वो वहाँ तक गे और ये पुरा house प्लास्ट हो गया मैटी और नेड पर उसका police फे नजर ही रख रहा था अब पुरा शक नेड पर चला गया मर्डर के लिए उसे बड़ी सी चेल होके नेड ने मैटी के हस्बंड से गन ली थी सिवजे से उसके खिलाब strong case बना था इसके बाद नेड figure out करता है कि मैटी अभी भी जिन्दा है उसने शायद ये सब stage किया था वो अपने police friend को बुलाता है कहता है कि मैटी अभी भी जिन्दा है तुम्हें उसका पता निकालना चाहिए ये friend कहता है कि उस boat house में हमें एक body मिली थी हमने जब उसे identify किया तो मैटी की ही थी इस case के बारे में अब उसका friend कुछ भी नहीं कर सकता नेड को अभी भी लगता है कि मैटी ने अपनी identity fake की होगी वो फिर मैटी जिस school में गई थी वो school की yearbook मंगवाता है यहाँ से उसे पता चल जाता है कि मैटी का real ने मैटी था ही नहीं नेड को मैटी ने उसकी friend से मिलवाया था जिसका नाम था Mary Ann मैटी का original नाम Mary Ann था एक्चुल में नेड की मैटी को उसकी friend blackmail कर रही थी क्योंकि उसकी identity वो used कर रही थी मैटी को बहुत सारे पैसे चाहिए थे और नेड भी उसके लिए दिवाना था उसने फिर plan बनाया अपने husband, अपने friend को उसने मार डाला और इस सब में मैटी को उसने फसा दिया इसके बाद वो एक अच्छे सी location बजा कर मजे करते हुए हम देख सकते है बैचारा नेड इस जेल से निकल नहीं पाया प्यार में वो अंधा हो चुका था और इसकी सजा उसे भुगतनी पड़ी है इसी तरीके से मूवी एंड होती है और आज का वीडियो हम यही खतम करते है पिर आप को वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नुटिवेशन आइकोन लबाना में मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एकनी मूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये